नमस्कार दोस्तों, सात दिसंबर के डेली न्यूज़ एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज की कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है तो आप देख सकते हो, आपके सामने ही न्यूज़ नजर आ रही है। पुतिन जी और मोदी जी की मीटिंग हुई है। इस मीटिंग में क्या-क्या बातचीत हुई है उसके बारे में मैंने आज के एडिटोरियल में भी बात की है, यहाँ पे भी थोड़ी बहुत बात होगी। फिर एफ्सपा को हटाने की कॉल दी है नागालैंड के सीएम न्यूफी रियो ने और मेघालय के सीएम कॉनराड संगमा संगमा ने, तो ये भी मैंने आपको आज के एडिटोरियल में बताया था, इसके बारे में बात करेंगे। फिर म्यांमार में ये जो आंग सैंग सी क्वी है 76 इयर्स की, यहाँ पे डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर थी, इनको पकड़ के जेल में डाल दिया गया, इस न्यूज़ को देखेंगे। फिर हमारे बाबा साहब की डेथ एनिवर्सरी के रिस्पेक्ट में यहाँ पे जो सेलिब्रेशंस हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे। फिर एंजेला मर्कल जी अब जर्मनी की चांसलर नहीं है, अब जर्मनी के चांसलर है ओलाफ शोल्स, इसके बारे में बात करेंगे। और इंडिया में जो हाईली इन्वेजिव स्नेल स्पीशी है जो कि आपको यहाँ पे नजर आ रही है, ये नॉर्थ अमेरिका से आई है, इसके बारे में बात करेंगे। और अब तक ओवरऑल कैंपा फंड के अंदर यानी compensatory afforestation fund management and planning authority का ये जो फंड है उसके चलते 2019 से अब तक 48,000 से ज्यादा करोड़ पैसा केंद्र की सरकार राज्य की सरकारों को रिलीज कर चुकी है। तो ये है न्यूज है और इन न्यूज को मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। पहली news, Nagaland CM calls for scrapping AFSPA. तो अभी रिसेंटली नागालैंड में ये जो केओस हुआ, जो एम्बुश हुआ, जिसके चलते National Socialist Council of Nagaland Khaplang के कुछ फैक्शंस को समझ के आर्मी ने ऑनस्लॉट किया और यहां पे छह कोल माइनर्स और नौ सिविलियंस की जान चली गई, एक आर्मी के पर्सनल की भी यहां पे जान चली गई है। इसके चलते फिर से सवाल उठा के खड़ा हो गया है किसके सामने कि भाई एफ्सपा की क्या जरूरत है। जो चीफ मिनिस्टर है नागालैंड के नीफियू रियो, इन्होंने बोला है कि भाई एफ्सपा को आप नागालैंड से हटाओ, ये एक ड्रैकोनियन एक्ट है। इस एफ्सपा एक्ट के चलते पूरी दुनिया इंडिया को क्रिटिसाइज कर चुकी है और खुद इंडिया के अंदर एफ्सपा के अगेंस्ट क्रिटिसिज्म रहा है, लोगों के अगेंस्ट एक गुस्सा है इस पर्टिकुलर एक्ट के अगेंस्ट, तो आप इसको बंद करो। एफ्सपा की अगर बात की जाए तो ये एफ्सपा आर्मी को, स्टेट को, सेंट्रल पुलिस फोर्सेस को ताकत देता है कि ये शूट टू किल हाउसेस को सर्च कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं अगर इनको ऐसा लगता है कि ये प्रॉपर्टी इंसर्जेंट्स द्वारा इस्तेमाल की जा रही है। ऑब्वियस ही बात है, इतनी ज्यादा ताकत क्यों दी गई है यहाँ पे आर्म्ड फोर्सेस के मेंबर्स को, ताकि इंडिया की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को बचा के रखा जा सके। तो कल को नॉर्थ ईस्ट में, नागालैंड में कोई ऐसा टेररिस्ट ग्रुप उठ के आ जाता है जो कि ये बोलता है कि हम इस इलाके को इंडिया से अलग कर देंगे, तो ऑब्वियस ही बात है अब इंडिया ये सब नहीं होने देगा, इसलिए एफ्सपा जैसी पावर्स यहाँ लाई गई हैं। लेकिन जब कोई ऐसा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हो जाता है जैसा दो दिन पहले हुआ है, तब ओवरऑल एफ्सपा के ऊपर सवाल उठने लगते हैं। ठीक है, तो सिक्योरिटी पर्सन एफ्सपा के अंदर किसी भी पर्सन को विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकती हैं, किसी को भी गोली मार सकती हैं अगर उनको ऐसा लगता है कि ये भाई बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है, और इसके लिए लीगल इम्यूनिटी मिली है आर्म फोर्सेस को, उनके खिलाफ किसी भी प्रकार का कोई एक्शन नहीं होगा।
तो इस कंटेक्स्ट में जब ये घटना हो गई मून डिस्ट्रिक्ट ऑफ नागालैंड में, उसके बाद एक आप कह सकते हो छह घंटे का शटडाउन लगा दिया गया नागा इनहेबिटेड एरियाज में। नागा स्टूडेंट फेडरेशन इस चीज को प्रोटेस्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट ऑलमोस्ट सारे नागा ग्रुप्स यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ह्यूमन राइट्स बॉडी आर्मी के इस एक्शन को क्रिटिसाइज कर रही है। इस प्रकार की चीजें हो रही हैं यहाँ पे। तो एक बड़ी डेमोक्रेसी में, इंडिया जैसी डेमोक्रेसी में जो कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, एफ्सपा जैसी चीजें नहीं रहनी चाहिए। हालाँकि केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार डैमेज कंट्रोल मूड में आ गई है। एक्स ग्राशिया पेमेंट 16 लाख रुपए का अनाउंस किया गया। यहाँ पे जो कोन्याक नागा पीपल रहते हैं वो बहुत गरीब हैं, तो जिन लोगों की मृत्यु हुई है उनकी फैमिली को पर पर्सन 16 लाख रुपए एज अ कंपनसेशन में दिया जाएगा और जिनको चोटें आई हैं उनको डेढ़ लाख रुपए का ये कंपनसेशन दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं इस कंपनसेशन कंपनसेशन के बाद टेम्पर्स थोड़े शांत हो गए, लोग थोड़ा सा शांत हो गए, लेकिन अभी भी कोन्याक कम्युनिटी के लोग यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और एक दिसंबर को ये जो नागालैंड के अंदर हॉर्नबिल फेस्टिवल शुरू हुआ था, इस हॉर्नबिल फेस्टिवल के अंदर जो भी परफॉर्मेंसेज हैं इसको अभी के लिए रोक दिया गया है, ये जो सिविलियन मौतें हुई हैं इनको श्रद्धांजलि देने के लिए। ठीक है भाई, तो ये है general studies paper two challenges to internal security में न्यूज आपको काम आएगी। हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें दोस्तों। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ और वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। आप अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें इस वीडियो के एंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए। Next, India Russia sign A K दो सौ तीन राइफल डील। तो आपको पता है कि भाई रशिया के प्रेसिडेंट साहब व्लादिमीर पुतिन साहब अपने एक बड़ी टीम के साथ इंडिया के अंदर आए हुए हैं और इंडिया के अंदर आने के बाद जब वो मोदी जी से मिले तो अफगानिस्तान के ऊपर चर्चा हुई, टेररिज्म के अगेंस्ट फाइट, ड्रग ट्रैफिकिंग के खिलाफ फाइट, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के खिलाफ फाइट और कैसे यहाँ पे रशिया और चाइना एक दूसरे के साथ इंगेज, सॉरी रशिया और इंडिया एक दूसरे के साथ इंगेज कर सकते हैं, इसके ऊपर बातचीत हुई है। यहाँ पे जो मेन पॉइंट था इस पर्टिकुलर डिस्कशन का वो था कि भाई छह लाख ए के दो सौ तीन राइफल्स बनाने का एक एग्रीमेंट साइन हुआ है रशिया और इंडिया के बीच में, और ये जो राइफल्स ये बनाई कहां जाएंगी, अमेठी उत्तर प्रदेश में बनाई जाएंगी एक जॉइंट वेंचर के तहत। इस जॉइंट वेंचर में ऑब्वियस सी बात है रशिया के ऑफिशियल्स इंडिया के अंदर आएंगे, रशिया की पूरी की पूरी टेक्निकल टीम इंडिया के अंदर आएगी और अमेठी में ये राइफल बनाई जाएंगी। पांच हजार करोड़ की डील है। वैसे तो इस डील को गो अहेड पहले ही मिल गया था, लेकिन पुतिन जी और मोदी जी की मीटिंग से पहले हुई टू प्लस टू मीटिंग। इस टू प्लस टू मीटिंग में इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह और एक्सटर्नल मिनिस्टर जयशंकर साहब रशिया के डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर के साथ मिले और ये जो ए के दो सौ तीन राइफल वाली डील थी इसको यहाँ पे उन्होंने साइन कर लिया। एक और चीज यहाँ पे जो बहुत ज्यादा बात हो रही थी वो थी रेलोस के ऊपर।
Reciprocal military logistic support agreement, मतलब इंडिया रशियन नेवल बेसिस को इस्तेमाल कर सकता है और रशिया इंडियन नेवल बेसिस को इस्तेमाल कर सकता है। तो रेलोस के ऊपर यहाँ पे चर्चा बहुत इंपॉर्टेंट थी। अभी के लिए इस रेलोस एग्रीमेंट को पुट ऑफ कर दिया गया। पुट ऑफ मतलब कह लीजिए पोस्टपोन कर दिया गया। इसको अभी के लिए साइन नहीं किया गया है। हो सकता है कि कुछ मोडालिटीज अभी भी वर्कआउट करनी हो। अभी के लिए रेलोस इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, इसको पुट ऑफ कर दिया गया, पोस्टपोन कर दिया गया। फिर भाई लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जो चाइना का एग्रेसिव पोस्चर है, इसके ऊपर यहाँ पे बातचीत हुई है, अफगानिस्तान के ऊपर बातचीत हुई है, तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। तो ये पूरे की पूरी यहाँ पे न्यूज है। अफगानिस्तान की टेरिटरी को आईसिस, अलकायदा और लश्कर तैयबा जैसे नेटवर्क्स इंडिया के खिलाफ ना इस्तेमाल करें। ओवरऑल जो ह्यूमन राइट सिचुएशन है अफगानिस्तान के अंदर, उसके ऊपर बातचीत हुई है। अफगानिस्तान के लोगों के पास मदद रियल टाइम में पहुंच सके, इसके ऊपर बातचीत हुई है। टेररिज्म, रेडिकलाइजेशन, ड्रग ट्रैफिकिंग, इसके ऊपर बातचीत हुई है। अफगानिस्तान में एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आए, इसके ऊपर देखिए बोल बच्चन टाइप ही हो रहा है। अब इंडिया रशिया बैठ के बातचीत करें कि अफगानिस्तान के अंदर ये होना चाहिए वो होना चाहिए, पर बातचीत से होता क्या होगा, तो वही जो तालिबान चाहेगा, ठीक है। या तो इंडिया का इतना क्लाउट होता अफगानिस्तान के अंदर कि भाई इंडिया की इतनी जरूरत है कि तालिबान वाले मान रहे हैं इंडिया की बात, तो ऐसा है नहीं। कुछ हद तक पाकिस्तान का तो क्लाउट है, इंडिया का उतना क्लाउट अभी के लिए तो भाई देखो नजर नहीं आ रहा है। फिर डिफेंस के फील्ड में ज्वाइंट मैन्युफैक्चरिंग को लेके भाई बहुत सारे यहाँ पे आप कह लो अच्छी खबरें हैं। तो इंडिया में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को लेके बहुत से स्पेयर पार्ट्स, कंपोनेंट्स, एग्रीगेट्स और रशियन ओरिजिन जो भी आर्म्स और डिफेंस इक्विपमेंट इंडिया में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इसकी जो भी सब्सटीट्यूट्स और कंपोनेंट्स की हमको समय समय पे जरूरत पड़ती है, इनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए रशिया के साथ यहाँ पे एग्रीमेंट साइन किए गए। इंडिया रशिया ने एक्चुअली में यहाँ पे 28 एग्रीमेंट साइन किए हैं, जिसमें 9 तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट्स हैं, जिसमें defence, space, finance, power, culture, scientific research, education, health, इन सब के ऊपर बातचीत हुई है। फिर इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी, और इस इंडो पैसिफिक के रीजन में दिल्ली के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, मतलब इंडिया के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, इसको रशिया के सामने पुटअप किया है इंडिया ने। मोस्ट प्रॉब्ली ये जो कंसर्न्स होंगे ज्यादातर चाइना के कंटेक्स्ट में ही होंगे। GS paper two bilateral agreements involving India's interest में न्यूज आपको काम आएगी। फिर इंडिया में मनाया गया है महापरिनिर्वाण दिवस। It has been observed nation wide. तो भाई पूरी नेशन ने महापरिनिर्वाण दिवस मनाया है 6 दिसंबर 2021 को, और इसको बनाया गया है एज अ पार्ट ऑफ आजादी का अमृत महोत्सव। देखिए हमारे बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब, इनकी सिक्सटी सिक्स्थ डेथ एनिवर्सरी थी छठे दिसंबर, सिक्स दिसंबर 2021 को, और इस डेथ एनिवर्सरी पे honourable president, prime minister of India और जो भी और मिनिस्टर्स हैं, प्रोमिनेंट डिग्नेटरीज हैं, इन्होंने पार्लियामेंट हाउस में जो बाबा साहब की स्टैच्यू है वहां पे श्रद्धांजलि दी, ट्रिब्यूट वगैरह दिए, फूल चढ़ाए। उसके बाद यहाँ पे धम्म पूजा की गई बुद्धिस्ट मॉन्क्स के द्वारा। बुद्धिज्म का यहाँ पे क्या रोल है तो आपको पता होना चाहिए, 1956 में नागपुर में बाबा साहब ने अपने आप को अपने फॉलोअर्स के साथ बुद्धिज्म धर्म में कन्वर्ट कर लिया था। तो चूँकि उन्होंने अपने आप को बुद्धिज्म धर्म में कन्वर्ट कर लिया था तो यहाँ पे बाबा साहब को बुद्धिज्म धर्म के साथ भी यहाँ पे एसोसिएट किया जाता है। इंपॉर्टेंस आपको पता है बी आर अंबेडकर साहब की, तो जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, one of the most influential seven members of the drafting committee थे ही चेयरमैन, तो मोस्ट प्रॉब्ली कॉन्स्टिट्यूशन पूरा का पूरा उनका बनाया हुआ है और आज भी वो कॉन्स्टिट्यूशन चल रहा है। सोशल स्काउज ऑफ अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट लड़े हैं बाबा साहब और minister of law and justice की तरह भी उन्होंने काम किया in the first cabinet of Jawaharlal Nehru from 1947 to 1951। हालाँकि बाद में बाबा साहब को जवाहरलाल नेहरू और बाकी कांग्रेस कैबिनेट के साथ इश्यूज हो गई थी, प्रॉब्लम्स हो गई थी, खैर वो एक अलग बात है। यहाँ पे अगर आप बाबा साहब के कंट्रीब्यूशन की बात करो तो भाई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बनाने में भी उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया है। कैसे? तो भाई reserve bank of India, central bank को बनाने का जो कंसेप्ट था वो बाबा साहब ने फॉरवर्ड रखा था किसके? हिल्टन यंग कमीशन के। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एनविसेज भी बाबा साहब ने ही किया था। ओके, बाबा साहब को लॉर्ड बुद्धा से कभी-कभी कंपेयर किया जाता है। कभी-कभी जितना लॉर्ड बुद्धा इन्फ्लुएंशियल है उतना ही इन्फ्लुएंशियल बाबा साहब को बताया जाता है, इसलिए इनकी डेथ एनिवर्सरी को महापरिनिर्वाण दिवस भी कहा जाता है। क्योंकि बुद्धा की डेथ को भी महापरिनिर्वाण कहा गया था, तो यहाँ पे बाबा साहब की जो डेथ एनिवर्सरी है इसको भी महापरिनिर्वाण दिवस बोला जाता है। तो यहाँ पे इस समय पे बहुत सारे कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे संसद भवन प्रोग्राम हुआ, डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में प्रोग्राम हुआ, पंचतीर्थ साइट्स जो कि अंबेडकर साहब के साथ जुड़ी हुई थी वहाँ पे प्रोग्राम्स हुए, फिर अंबावाड़ी में प्रोग्राम हुआ सिक्सटी सिक्स्थ डेथ एनिवर्सरी को याद करने के लिए। जनरल स्टडीज पेपर 4 में ह्यूमन वैल्यूज में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आ सकती है। नेक्स्ट न्यूज है highly invasive snail species reported in Kerala. तो भाई एक टाइनी स्नेल है, ठीक है, पेल्यूशिड गोल्डन येलो शेल होती है इसकी, कोची में यह पाया गया है और ये एक इन्वेजिव स्पेशी है जो कि नेटिव इकोसिस्टम को तबाह करके रख सकती है। ठीक है, बायोडाइवर्सिटी इंपैक्ट असेसमेंट स्टडी हो रही थी, कर कौन रहा था? तो कर रहे थे researchers of department of marine biology, microbiology and biochemistry of the Cochin university of science and technology. तो सी you you sat university के department of marine biology, microbiology और बायोकेमिस्ट्री के जो रिसर्चर्स हैं वो ये आप कह लो ये बायोडाइवर्सिटी इंपैक्ट असेसमेंट स्टडी कर रहे थे, उसमें उनको ये स्नेल मिला और ये स्नेल ओवरऑल नेटिव इकोसिस्टम को तबाह कर सकता है, ऐसा इन रिसर्चर्स को बोलना है। ये जो स्नेल है ये पहली बार आप कह सकते हो केरला में पाया गया है। ठीक है, इस स्नेल के अंदर कुछ ऐसे वर्म्स हैं जो फूड बॉर्न डिजीजेस कर सकते हैं और ह्यूमंस में जो स्किन की इचेस होती हैं, जो खुजली होती है, जो रैशेज होते हैं, वो कर सकते हैं। इन स्नेल का जो ग्रोथ रेट है वो बहुत ज्यादा तेज है, इनकी एयर ब्रीदिंग कैपेबिलिटी बहुत ज्यादा तेज है, ये पॉपुलेशन को ज्यादा टॉलरेट कर सकते हैं और इसीलिए नेटिव फौना को हटा के ये अपने आप को बहुत तेजी से बढ़ा सकते हैं।
ठीक है, इनको पहली बार 1805 में डिस्क्राइब किया गया था। वैसे तो ये नॉर्थ अमेरिका के नेटिव माने जाते हैं, लेकिन एंटार्क्टिका को छोड़ के बाकी सारे कॉन्टिनेंट्स में पाए जाते हैं। इस स्नेल को पहली बार 1990s में पाया गया था, 1990s में। केरला ये पहुँचा है मोस्ट प्रॉब्ली एक्वेरियम ट्रेड के थ्रू। और कोची में ये जो स्नेल पाया गया है वो कुछ ऐसी जगह पे पाया गया है जहाँ पे बहुत ज्यादा हाई सेडिमेंटेशन है, बहुत ज्यादा पॉल्यूशन है, बहुत ज्यादा अनट्रीटेड सीवेज है, बहुत ज्यादा कॉमर्शियल एफ्लुएंट्स है, बहुत ज्यादा कंस्ट्रक्शन वेस्ट है, तो हाईली पॉल्यूटेड जगह पे कोची में स्नेल पाया गया है। 16 mm तक हाइट में जा सकता है, 9 mm तक विड्थ में जा सकता है और काफी डेंजरस स्नेल है ये। ये कहते हैं ना इन्वेजिव एलियन स्पेशीज की कैटेगरी में ये स्नेल आता है। ठीक है भाई, ओके। नाम क्या है इसका, आप हो सकते तो ये नाम यहाँ लिखा हुआ ध्यान रखना, Physella acuta, P H Y S E double L A. हो सकता है मैं सही स्पेल ना कर रहा हूं, Physella acuta, P H Y S E double L A C U T A. याद रखिएगा, स्नेल केरला में मिला है। बायोडाइवर्सिटी में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है भैया, पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है तो पार्लियामेंट के सेशन में अलग अलग प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। तो एक सवाल भैया नंबर ऑफ एटीएम्स के रिस्पेक्ट में पूछ दिया गया। तो अभी के लिए 22 सितंबर 2021 इंडिया में नंबर ऑफ, ऑफ एटीएम्स हैं 2,13,000, जिसमें से 47% है रूरल और सेमी अर्बन एरियाज में। तो total number of ATMs by the end of September 2021 2,13,145 है पूरे इंडिया में, जिसमें से 27,837 व्हाइट लेबल एटीएम। ऐसा किसने बताया? तो भाई minister of state for finance Bhagwat Karad ने बताया। अब आप बोलोगे साहब ये व्हाइट लेबल एटीएम क्या होता है, तो मैं आपको सारे टाइप्स ऑफ एटीएम बता देता हूं, on site, off site, white label, yellow label, brown label, orange label, pink label, green label. On site ATM तो कभी-कभी आप किसी बैंक में जाते होगे तो बैंक की ब्रांच के बगल में या अंदर लगा होता है एटीएम, तो उसको आप बोलते हो ऑन साइट एटीएम। फिर कुछ एटीएम आपको ऐसे ही बाहर रैंडमली मिल जाते हैं, वो किसी बैंक की ब्रांच के साथ नहीं होते, बाहर किसी खोपचे में दुकान किराए पे लेके बैंक ने एटीएम खोल दिया, तो वो ऑफ साइट एटीएम होते हैं। एक होते हैं white label ATM. White label ATM कोई बैंक नहीं चलाती है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज चलाती है, एनबीएफसी चलाती है व्हाइट लेबल एटीएम और उससे पैसा कमाती है। Yellow label ATM e commerce facility provide करने के लिए होते हैं। Brown label ATM bank own नहीं करता, किसी और ने बैंक से लीज पे लिया हुआ होता है और उससे वो पैसा कमा रहा होता है। Orange label ATM share transaction में काम होते हैं। पिंक लेबल एटीएम वुमेन के लिए होते हैं। Green label ATM agricultural purposes के लिए होते हैं। समझ गए? तो भाई एटीएम से सवाल पूछा गया रिस्पेक्ट में, सितंबर 2021 तक इंडिया में 2.13 लाख एटीएम है। और अगर देखा जाए तो मेट्रो अलग, अर्बन सेमी अर्बन अलग, रूरल अलग, इन तीनों में one is to two is to three की तादाद में एटीएम होने चाहिए। डिप्लॉयमेंट रेशियो ये यहाँ पे बिल्कुल एग्जैक्ट बताया गया। ऐसा टारगेट है सरकार का। हालाँकि अभी के लिए 2.13 लाख में से 47 परसेंट एटीएम रूरल और सेमी अर्बन इलाकों में है। ये इन्फो भी याद है तो आप कहीं भी लिख सकते हो। फाइनेंशियल इंक्लूजन से रिलेटेड क्वेश्चन में आप ये इन्फो चेप सकते हो। GS paper three Indian economy में न्यूज आपको काम आएगी। Next news, India observes Maitri Diwas to mark 50 years of friendship. तो भैया इंडिया ने बांग्लादेश के साथ अपनी फ्रेंडशिप को 50 साल की मार्किंग बनाई। मतलब देखिए 16 दिसंबर को बांग्लादेश ऑफिशियली बना था। जो पाकिस्तान की फोर्सेस थी, पाकिस्तानी जनरल ए के नियाजी के अंदर उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर साइन कर दिया था इंडिया के साथ, और बांग्लादेश यहाँ पे आजाद हो गया था। ये जो बांग्लादेश को आजाद करने की जंग थी ये शुरू हुई थी 3 दिसंबर 1971 को। 16 दिसंबर को पाकिस्तानी फोर्सेस ने यहाँ पे ओवरऑल सरेंडर कर दिया था। लेकिन इंदिरा गांधी जी ने 6 दिसंबर को ही बांग्लादेश को एक अलग कंट्री मान लिया था। पूरी दुनिया में से किसी ने अब तक बांग्लादेश को कंट्री नहीं माना, लेकिन इंदिरा गांधी ने, इंडिया ने 6 दिसंबर को को ही बांग्लादेश को एक अलग कंट्री मान लिया। तो इस 6 दिसंबर को मैत्री दिवस मनाया जाता है इंडिया और बांग्लादेश दोनों के ही बीच में। रिसेंटली नरेंद्र मोदी जी ढाका गए थे और वहाँ पे जो बांग्लादेश की पीएम साहिबा हैं शेख हसीना जी और इंडिया के जो आपके प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी जी, दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि भैया 6 दिसंबर को मैत्री दिवस मनाएँगे और इस 6 दिसंबर 2021 को 50वां मैत्री दिवस मनाया गया है, फ्रेंडशिप डे जिसको आप बोलते हो। और बांग्लादेश को एक कभी नहीं भूलना चाहिए कि वो आज़ाद इंडिया की वजह से हुए हैं। हालाँकि जो अच्छी चीज़ें हैं वो अक्सर कर कंट्रीज भूल जाती हैं। फॉर्चुनेटली बात ये अच्छी ये है कि अभी के लिए जो बांग्लादेश में जो रूलिंग गवर्नमेंट है वो बहुत हद तक प्रो इंडिया है, तो रिश्ते इंडिया बांग्लादेश के बहुत अच्छे चल रहे हैं। ठीक है भाई, देखा जाए तो इंडिया बांग्लादेश के अंदर बहुत सारी ज्वाइंट एक्सरसाइज होती हैं, जैसे आर्मी के कंटेक्स्ट में एक्सरसाइज संप्रीति, नेवी में एक्सरसाइज मिलान होती है। इंडिया और बांग्लादेश 54 कॉमन रिवर्स को शेयर करते हैं। इन रिवर्स के पानी के मैनेजमेंट को लेके एक ज्वाइंट रिवर कमीशन भी बनाया गया है जो कि 1972 से पार्टिसिपेट काम कर रहा है। इंडिया बांग्लादेश दोनों के ऑफिशियल्स हैं उसमें। फिर साउथ एशिया के अंदर इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर बांग्लादेश है। इंडिया लगभग 9.21 बिलियन डॉलर्स का सामान एक्सपोर्ट किया था बांग्लादेश में फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में, और बांग्लादेश से 1.22 बिलियन डॉलर का सामान इंडिया के अंदर आया था। Investment, security, connectivity, cross border energy cooperation, blue economy, cultural economy, environment, disaster management, इन फील्ड्स में इंडिया बांग्लादेश एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। जीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है प्रोजेक्ट रिहैब।
तो इस प्रोजेक्ट रिहैब का फुल फॉर्म है reducing element human attacks using bee. देखिए कभी कभी क्या होता है, जो एलिफेंट्स है वो ह्यूमंस जहाँ रहते हैं वहाँ घुस जाते हैं, तबाही मचाते हैं, तोड़फोड़ मचाते हैं, उसमें कभी कभी ह्यूमंस की जान चली जाती है। फिर ये ह्यूमन सेल्फ डिफेंस में एलिफेंट्स के ऊपर वार करते हैं, ये एलिफेंट्स भी मर जाते हैं। तो कुल मिला के इस प्रकार का जो एलिफेंट और ह्यूमन का इंटरफेस है वो कम हो और एलिफेंट ह्यूमन हैबिटेशन पर अटैक ना करें, इसके लिए यहाँ पे प्रोजेक्ट रिहैब शुरू किया जा रहा है, जिसके चलते बी फेंसेस को, मधुमक्खी के फेंसेस को इस्तेमाल करके एलिफेंट्स को पीछे ढकेला जाएगा। अब ये क्या लॉजिक है? देखिए, मधुमक्खी के छत्तों को इस्तेमाल करके एलिफेंट्स को पीछे अगर आप ढकेलोगे, इससे बहुत से फायदे हैं। एक तो आपको फेंसेस नहीं बनाने पड़ेंगे, ट्रेंचेस नहीं बनाने पड़ेंगे, इसमें खर्चा ज्यादा होता है, प्लस इससे हनी प्रोडक्शन बढ़ेगा, इससे फार्मर की इनकम बढ़ेगी, इससे फॉरेस्ट कवर रीजनरेट होगा और इससे एलिफेंट को नुकसान नहीं पहुंचेगा, वो मरेंगे नहीं। तो होगा क्या कि जो भी ह्यूमन हैबिटेशन है उसके बाहर 15 से 20 बी बॉक्सेस रखे जाएँगे, ठीक है। ये बी बॉक्सेस एक पतली सी डोर के साथ बंधे हुए होंगे। अब मान लो कोई एलिफेंट आता है और उस डोर को क्रॉस करता है, तो ये बी बॉक्सेस खुल जाएँगे और इसमें से बहुत सारी मधुमक्खियाँ निकलेंगी और ये जो मधुमक्खियाँ जब एलिफेंट को काटना शुरू करेंगी तो एलिफेंट पीछे भागेंगे और इन मधुमक्खियों को काटने से एलिफेंट्स को इरिटेशन होती है, बट वो मरते नहीं है, ठीक है ना। एलिफेंट्स को डर लगता है कि ये मधुमक्खियाँ इनको काट लेंगी, इनके ट्रंक में घुस जाएँगी, इनकी आँखों में घुस जाएँगी, इसलिए एलिफेंट इन मधुमक्खियों से भागते हैं। तो इस ये एक नेचुरल तरीका ढूंढा गया है यहाँ पे। तरीका ढूंढा किसने? तो Khadi and village industries commission ने यह तरीका ढूंढा है। केवीआईसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको Khadi and village industries commission act के अंदर बनाया गया है। तो Khadi and village industries commission act के अंदर केवीआईसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, जिसका काम क्या है कि भाई जो भी रूरल एरियाज में विलेज इंडस्ट्री उनको डेवलप करना, उनको प्रमोट करवाना, उनके लिए प्लान बनाना, प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करवाना, ये सब चीजें हैं। कुल मिला के जो प्रोजेक्ट रिहैब है ना, ये जो नेशनल हनी मिशन है जिसके थ्रू इंडिया के अंदर हनी के प्रोडक्शन को बढ़ाए जाने की बात की जाती है, उस हनी को भी बढ़ाने में ये प्रोजेक्ट रिहैब यहाँ पे मदद करेगा। समझ गए? तो ये जो प्रोजेक्ट रिहैब है, नेशनल हनी मिशन तो 2017 में लॉन्च किया था। इंडिया का जो स्वीट रेवोल्यूशन है उसके पार्ट की तरह नेशनल हनी मिशन लॉन्च किया गया। तो नेशनल हनी मिशन का एक सब कंपोनेंट है प्रोजेक्ट रिहैब, और प्रोजेक्ट रिहैब यहाँ पे हनी के प्रोडक्शन को भी बढ़वा रहा है, और प्रोजेक्ट रिहैब यहाँ पे साइमल्टेनियसली एलिफेंट को भी ह्यूमंस के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको कम कर रहा है। जनरल स्टडीज पेपर टू और जनरल स्टडीज पेपर थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है कि भाई लोकसभा में सवाल पूछा गया और उस सवाल के जवाब के चलते जवाब दिया गया कि भैया 2019 से लेके अब तक compensatory afforestation fund planning sorry management and planning authority CAMPA के तहत 32 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी को 48,606 करोड़ रुपीस दिए गए। कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड क्या है? तो मान लो कोई पर्टिकुलर इंडस्ट्री किसी रूरल इलाके में एक फॉरेस्ट एरिया को साफ करके वहां पे अपना धंधा माइनिंग वगैरह शुरू करती है, तो थोड़ा पैसा उनको कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड में डालना पड़ेगा, जिस पैसे को इस्तेमाल करके किसी और जगह में अफॉरेस्टेशन किया जाएगा। तो इसके तहत लगभग चौवन हजार करोड़ रुपया अब तक इकट्ठा किया गया, जिसमें से अड़तालीस हजार छह सौ करोड़ रुपया अब तक 2019 से लेके अब तक स्टेट्स के बीच में बांट दिया गया। अब स्टेट्स किस प्रकार से उस पैसे की डिप्लॉयमेंट को मॉनिटर करते हैं, इसके लिए स्टेट का अपना अलग मॉनिटरिंग नेटवर्क है, केंद्र की सरकार का अपना अलग मॉनिटरिंग नेटवर्क है। ठीक है भाई, तो ये यहाँ पे एक छोटी सी न्यूज है, जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री में आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज, एंजेला मर्कल जी का 16 साल का यहाँ पे रेन खत्म हो चुका है और अब उनकी जगह गद्दी पर बैठेंगे ओलाफ शोल्स। गद्दी तो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि जर्मनी एक डेमोक्रेसी है। जर्मनी की जो पार्लियामेंट है, जिसको आप बुंदेस्टैग बोलते हो, जर्मन फेडरल पार्लियामेंट, इसको डायरेक्टली जर्मनी के लोग इलेक्ट करते हैं और यहाँ पे एक प्रॉपर कॉलिशन के चलते जो लीडर सामने आए हैं उनका नाम है ओलाफ शोल्स। तो ओलाफ शोल्स अब जर्मनी के चांसलर होंगे। Let's see वो कैसे रूल करते हैं। सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं, तो पहले क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन और सीएसयू के ग्रुप के थ्रू एंजेला मर्कल जी राज कर रही थी। अब यहाँ पे सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के ओलाफ शोल, इन्होंने कॉलिशन बनाया ग्रीन पार्टी के साथ और फ्री डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ और लीडरशिप में आ गए। Let's see ये लीडरशिप को किस प्रकार से रूल करते हैं। इनकी कैबिनेट में बहुत सारे वुमेन्स को भी यहाँ पे जगह दी गई है। नेक्स्ट न्यूज है यहाँ पे Myanmar court sentences ousted leader Suu Kyi to four years in prison. तो ये तो मैंने आज के एडिटोरियल में भी आपको बताया, एडिटोरियल देख लीजिए। ऑंग सैंग सी क्वी को चार साल के लिए जेल के अंदर डाल दिया गया। इनके ऊपर इल्जाम क्या-क्या लगाए गए, तो इन्होंने फेसबुक पार्टी पेज पर और कुछ कैंपेनिंग में मिलिट्री के अगेंस्ट बात कर दी थी। फिर कोरोना वायरस की गाइडलाइंस को इन्होंने वायलेट किया है। फिर ओवरऑल इनके ऊपर यह भी इल्जाम लगाया गया है कि म्यांमार के अंदर ये जो वॉकी टॉकी होता है इसको इस्तेमाल करना अलाउड नहीं है, लेकिन अनरजिस्टर्ड तरीके से इन्होंने वॉकी टॉकी को इंपोर्ट किया और उसको इस्तेमाल किया। इनके ऑफिशियल्स ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का वायलेशन किया। इनके ऊपर चार अलग-अलग करप्शन चार्जेस लगाए गए, जिसके चलते इन्होंने घू-, इनके ऊपर घूस को लेने का इल्जाम है, अपने ऑफिस के अब्यूज का एग्जाम है, इल्जाम है, प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शंस इन्होंने गलत तरीके से किए, इसका इनके ऊपर इल्जाम है। इस प्रकार के बहुत से इल्जाम ऑंग सैन सू की के ऊपर लगाए गए। मिलिट्री डिक्टेटरशिप जोरों शोरों पे है म्यांमार के अंदर। एजिटेशन हो रहा है नॉन वायलेंट तरीके से, लेकिन उसको बिल्कुल वायलेंट तरीके से दबाया गया। तेरह सौ सिविलियंस की यहाँ पे जान जा चुकी है म्यांमार के अंदर। ठीक है भाई, तो ये ओवरऑल एक न्यूज थी, ठीक है ना। इसको मैंने सुबह के एडिटोरियल में भी डिस्कस किया है, तो एडिटोरियल ध्यान से देख लीजिएगा। ये पीपीटी में मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, वहां से भी पढ़ सकते हैं। So thank you for watching friend. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करिएगा। आप अपनी व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें।